हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार यूट्यूब चैनल FRESHER CLASSES में। तो फ्रेंड्स, हम लोग जो है आज सेट नंबर सेवन करेंगे इंग्लिश में, ठीक है। तो जो भी बच्चे Bihar Deled entrance exam 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये practice set बहुत ही हेल्पफुल रहेगा उनके प्रिपरेशन में। तो आप एक निवेदन है, बस एक कॉपी और एक पेन लेकर साथ में बैठो, क्वेश्चन लिखो और उसको अपने से लगाओ। अगर नहीं लगता है तो फिर गलत अगर लगे तो ठीक है, मैच करो मेरे से कि कहाँ गलती की, क्योंकि मैं इसके साथ आपका डिटेल एनालिसिस नियम बताते चलूँगा, कहाँ कहाँ कौन सा नियम लग रहा है, ठीक है। तो आपको कॉपी में नोट करना, आपका इससे इंग्लिश इम्प्रूव हो जाएगा, ठीक है। और तैयारी हमेशा करो गवर्नमेंट कॉलेज में मार्क्स लाने के लिए, ठीक है। तो अच्छी तैयारी करने के लिए चैनल से आप जुड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर सारा सब्जेक्ट का आपको प्रिपरेशन करवाया जाएगा। तो चलते हैं, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, pick out the non infinitive non finite verbs. आपको यहाँ से नॉन इन्फिनाइट वर्ब खोजना है गिवन सेंटेंस में, जो आपको सेंटेंस दिया हुआ है, ठीक है। तो नॉन इन्फिनाइट वर्ब क्या होता है, मैंने हमेशा बोला है कि नॉन, नॉन फिनाइट वर्ब के तीन टाइप होते हैं। कितने टाइप होते हैं? तीन टाइप होते हैं। एक होता है जीरेंड, एक होता है पार्टिसिपल, एक होता है इन्फिनिटिव, ठीक है। ये वर्क करता है नाउन की तरह, ये वर्क करता है एडजेक्टिव की तरह, ये वर्क करता है नाउन की तरह। लेकिन इसमें क्या होता है, वर्ब का प्लस I N G होता है, ये भी वर्ब प्लस I N G ही होता है, और ये टू प्लस we one होता है, ठीक है। तो ये नॉर्मल होता है। तो हम चलते हैं यहाँ, देखते हैं क्या है। ही आपका क्या है, सब्जेक्ट है, लेकिन ये क्या है, प्रोनाउन है। इज हेल्पिंग, ये मेन वर्ब है यहाँ के लिए, तो ये, ये तो वर्ब हो गया मेन वर्ब। ये इज अ मैन, ये हमारा आर्टिकल है, और मैन हमारा क्या है, नाउन है, ठीक है। तो यहाँ तक तो नहीं मिला हमको नॉन इन्फिनाइट वर्ब। आगे बढ़ते हैं, टू बी एडमायर्ड, यहाँ देखिए टू है तो यहाँ भी टू है, बी है तो पहला रूप है, ठीक है। और एडमायर्ड ये हो गया भी थ्री या we to बोल सकते हैं, तो भी थ्री है यहाँ पर। तो ये जो है ना टू बी Admired, to be admired. अच्छा, आप बोलिएगा कि टू प्लस बी वन आ गया सर, तो यहीं तो मिल गया हमको क्या, अगर हमको इन्फिनेटिव मिल गया तो मतलब नॉन फिनाइट वर्ब भी मिल गया, लेकिन यहाँ तो आपको दिया नहीं है बी, नहीं ना, कहीं बी तो लिखा नहीं है, तो ये पूरा यहाँ से यहाँ तक आपको इन्फिनेटिव मानना होगा। यहाँ से यहाँ पूरा क्या मानना होगा, इन्फिनेटिव। टू बी एडमायर्ड को पूरा किस किस में मानना होगा, इन्फिनेटिव में मानना होगा। लेकिन यहाँ बस कंडीशन चे-, चेंज है कि ये किसका इन्फिनेटिव है, ये आपका पैसिव इन्फिनेटिव है। कैसा इन्फिनेटिव है, पैसिव इन्फिनेटिव है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर देखिए बी लग गया है, ठीक है, बी किसको इंडिकेट करता है, पैसिव वॉइस को, तो यहाँ पैसिव का इन्फिनेटिव दिया हुआ था, ठीक है, तो ये थोड़ा ध्यान देना है, ठीक है। तो आपका यहाँ से क्या हो जाएगा, एडमायर ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। यहाँ पर इन्फिनेटिव कौन है, एडमायर। चलते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है future perfect tense, choose the sentence with the future perfect tense. आपको फ्यूचर परफेक्ट टेंस का कौन सा टेंस इस चारों ऑप्शन में लग रहा है वो आपको यहाँ पर चूज करना है। तो देखिए <clears throat> पहले हम लोग क्या करेंगे, ये ऑप्शन छांटेंगे और वहाँ पर पहुँच जाएंगे। देखिए पहले मैं लिख देता हूँ फ्यूचर, फ्यूचर परफेक्ट टेंस, ठीक है। फ्यूचर परफेक्ट टेंस का फॉर्मेट क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर एक बार लिख लेते हैं। ये होता है सब्जेक्ट प्लस शैल या will plus have plus V three plus object. ये होता है आपका फॉर्मेट किसका, ये आपका फॉर्मेट होता है फ्यूचर परफेक्ट टेंस का। तो यहाँ से देख लेते हैं, सब्जेक्ट तो है, सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है, दे दे सब्जेक्ट हो गया, सेल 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 भी है, चलिए यहाँ तो मिल रहा है। हैव हैव बी अराइविंग, इसमें कहीं पर लग रहा है बी अराइविंग नहीं, तो सी गलत हो गया। अच्छा सेल के बाद अराइव है, अराइव, सेल के बाद हमारा क्या होना चाहिए, हैव होना चाहिए, इसमें हैव नहीं है, ये भी गलत। और देखिए हैव, हैव बीन है, यहाँ पर हैव बीन तो नहीं है, बीन नहीं है, तो ऑप्शन बी भी गलत। तो हमारा बचा जो ऑप्शन बच गया ये है, देखिए यहाँ पर है ना, दे सेल मैच कर लो स्ट्रक्चर से, हैव अराइव्ड बाय देम, ठीक है। तो ये आपका इस स्ट्रक्चर से मैच कर रहा है, तो आपका जो फ्यूचर परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर ये होता है और उसमें ये सेंटेंस मैच कर रहा है, तो ऑप्शन ए आपका राइट हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं, Which of these is a punctuation mark. आपको यहाँ पर क्या करना है, पंचुएशन मार्क्स खोजना है। तो पंचुएशन मार्क खोजने के लिए क्या है, <clears throat> इसमें से कौन सा पंचुएशन मार्क्स है, तो आपका जो है ये पंचुएशन मार्क नहीं, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो ये है आपका क्या, पंचुएशन मार्क ये कहलाते हैं, ठीक है, पंचुएशन मार्क ये कहलाते हैं, नहीं तो आपका ये डॉट, ठीक है, और ये सेमी कॉलन, ठीक है, और ये कहलाते हैं, ये सब आपके पंचुएशन मार्क कहलाते हैं। अब आपका क्वेश्चन नंबर चार है, Identify identify the passive voice of given sentence. आपको जो सेंटेंस दिया हुआ उसका आपका पैसिव वॉइस निकालना है, पैसिव वॉइस पहचानना है। तो सेंटेंस आपका ये, इसका मतलब ये किस में दिया हुआ होगा, एक्टिव वॉइस में दिया होगा, इसी का आपको क्या करना है, पैसिव पहचानना है, ठीक है। तो देखिए, many people also speak Bhojpuri in Bihar. तो यहाँ पर जो many people also speak, many people यहाँ तक क्या है, ये आपका सब्जेक्ट है, ठीक है, स्पीक आपका वर्ब है, तो स्पीक we one में है, तो we one में है तो किस में है, ये प्रेजेंट में है। देखिए आपका जो सेंटेंस दिया हुआ है ये एक्टिव वॉइस जो है आपका किस में है, सिंपल प्रेजेंट में है, ठीक है। तो इसका जो पैसिव वॉइस बनेगा, सिंपल प्रेजेंट का पैसिव वॉइस के पैसिव वॉइस किसमें बदलता है, इसका पैसिव वॉइस होता है is plus V three form में आएगा, ठीक है, क्योंकि ये सिंपल प्रेजेंट का हम मैंने हमेशा बोला है कि वॉइस में ये बस दो बातें याद रखनी है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट में बदलता है और ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट में बदलता है, और टेंस का कोई यहाँ पर टेंस का यहाँ पर नो टेंस चेंज होता है, ठीक है, नो टेंस चेंज, यहाँ पर वॉइस में टेंस चेंज नहीं होता है, बस इतने दिमाग में रखो। अच्छा, अगर हमारा एक्टिव वॉइस प्रेजेंट में है तो उसका फॉर्मेट भी प्रेजेंट में बनेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर भोजपुरी की है, भोजपुरी आपका ऑब्जेक्ट है और इन आपका प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बिहार है, ठीक है। तो हमको तो वर्ब का ऑब्जेक्ट से बनाते हैं ना, वर्ब के ऑब्जेक्ट से हम एक्टिव से पैसिव बदलते हैं, ना कि प्रीपोजिशन। ये है आपका प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट से हमको कोई लेन देन नहीं है, तो हमको लेना है वर्ब का ऑब्जेक्ट से। तो देखिए यहाँ पर भोजपुरी ऑब्जेक्ट हो गया, यहाँ देखिए भोजपुरी है, पीपुल आ गया, ये गलत हो गया, भोजपुरी है सही है, मैनी पीपुल आ गया, ये गलत, ऑब्जेक्ट यहाँ लिख दिया है, सब्जेक्ट ही लिख दिया। तो ये तो देखिए इसी तरह से आप छांटने छांटोगे ना ऑप्शन तो आप जल्दी आंसर तक पहुँचोगे। आप बचपन में जैसे पढ़ते थे कि पैसिव को एक्टिव को पैसिव में लिखेंगे तो वो औसत तैयारी नहीं होता है, एग्जाम का तैयारी होता है, ऑप्शन आपको छांटना है।
तो ये, ये ख़त्म हो गया, ये ख़त्म हो गया। आप देखिए भोजपुरी दिख रहा है ऑल्सो स्पोकन इन बिहार, ये भी गलत है क्योंकि फॉर्मेट में क्या बोल रहा है, इज आना चाहिए, तो ऑब्जेक्ट के बाद क्या आना चाहिए, इज। तो is spoken, spoken V three in Bihar by many people, तो ऑप्शन आपका राइट क्या हो गया, ऑप्शन ए राइट हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Choose the correct phrase from the given option and make a conditional sentence. यहाँ पर आपको क्या बोल रहा है, कंडीशनल सेंटेंस बनाने बोल रहा है। तो okay you can drive my car on condition that you dash drive fast. क्या बोला है कि okay you can drive my car on condition. ठीक है, इसमें पाँच नंबर में क्या बोल रहा है कि आपका जो वाक्य है, पहला भाग है, वाक्य का पहला भाग, उसमें आपको क्या दिख रहा है, यहाँ से यहाँ तक आपको शायद पहला भाग यहाँ तक बात हो रहा है। ठीक है, तो वहाँ पर कैन जो है, कैन किसको बता रहा है, कैन जो आपका बता रहा है कि ये किसमें है, प्रेजेंट, ये आपका प्रेजेंट टेंस में है। ठीक है, तो पहला वाक्य जो आपका प्रेजेंट टेंस में है, तो उसके बाद जो तो on condition, on condition that के बाद जो आएगा वो क्या आएगा, कंडीशन लग जाना। अगर पहला वाक्य प्रेजेंट टेंस में है तो कंडीशनल सेंटेंस में याद रखिएगा कि कंडीशन के बाद क्या आ जाएगा, यहाँ पर ऑन कंडीशन, यहाँ पर दिखा रहा है ऑन कंडीशन, ऑन कंडीशन के बाद क्या आ जाएगा आपका, फ्यूचर टेंस आना चाहिए। ठीक है, तो फ्यूचर टेंस यहाँ पर आना चाहिए, फ्यूचर टेंस आना चाहिए। ठीक है, तो फ्यूचर टेंस में फ्यूचर टेंस आना चाहिए के बाद फ्यूचर टेंस में परफेक्ट का प्रयोग, परफेक्ट टेंस का प्रयोग होगा। ठीक है, तो फ्यूचर टेंस बताने के लिए किसका हेल्प ले लेंगे यहाँ पर, प्रेजेंट टेंस का। तो पूरा सेंटेंस किसमें चलेगा, प्रेजेंट टेंस में। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, डू नॉट बढ़ाएगा। ठीक है, वुड नॉट तो पास्ट हो गया, डिड नॉट भी पास्ट हो गया, ये सब क्या हो गया, पास्ट पास्ट। तो ये तो पास्ट बढ़ाएगा नहीं क्योंकि सेंटेंस पूरा किसमें बात करेगा, प्रेजेंट टेंस में। ठीक है, अब हमारा छः नंबर क्वेश्चन है, छः नंबर देखते हैं। Which one is the symbol of dash. Dash का सिंबल आपको यहाँ पर बताना है, डैश का सिंबल कौन कहलाता है, तो डैश कौन कहलाता है, ऑप्शन सी। ठीक है, क्योंकि ये, ये और ये, ये क्या कहलाता है आपका, ये कहलाता है आपका सेमी कॉलन, और ये क्या कहलाता है आपका, एक्सक्लामेशन मार्क, और ये क्या कहलाता है? फुल स्टॉप, ठीक है। तो आपको और जो था और था ये बता दिया। और डैश क्या कहलाता है? ये साइन कहलाता है, ठीक है। चलते हैं आगे। Select the alternative which best express the meaning of the idiom phrase. Idiom phrase का सबसे जो अच्छा अर्थ निकल के आ रहा है वो इस चारों ऑप्शन में आपको चूज करना है। तो to and fro, to and fro का अर्थ क्या होता है? टू एंड फ्रो का अर्थ क्या होता है? टू एंड फ्रो का अर्थ होता है आगे पीछे। क्या होता है टू एंड फ्रो का अर्थ? आगे पीछे। तो इस चारों ऑप्शन में देखते हैं आगे पीछे का सेंस किससे आ रहा है। तो ट्राई एंड एरर नहीं, राइट और रॉन्ग नहीं, बैक एंड फोर्थ हाँ इससे आ रहा है, अप एंड डाउन तो ऊपर नीचे हो गया नहीं, तो आपका ऑप्शन क्या होगा? राइट सी। आठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। Fill up the blanks with correct option. आपको फिल इन द ब्लैंक्स भरना आपका सही ऑप्शन के साथ भरना है। तो यहाँ पर mathematics dash and interesting subject, तो देखिए यहाँ पर जो है मैथमेटिक्स जो है किसके इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट, मैथमेटिक्स का यहाँ पर जो यूज हुआ है वहाँ पर किसके यूज हुआ है? विषय के, विषय के अर्थ में यूज हो रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है? विषय के अर्थ में यूज हो रहा है ना। तो जब हम लोग नियम पढ़े हैं कि विषय के अर्थ में जब यूज होता है मैथमेटिक्स का तो किसके तरह वर्क करता है? सिंगुलर सब्जेक्ट की तरह ये क्या करता है? वर्क करता है। जब ये सिंगुलर सब्जेक्ट वर्क करेगा तो ये अपने साथ जो वर्ब लेगा वो कैसा लेगा? वो लेगा सिंगुलर वर्ब लेगा। कैसा लेगा? सिंगुलर वर्ब लेगा। तो वेयर तो प्लुरल होता है तो ये प्लुरल होता है। हेयर पता नहीं ये क्या दे दिया, ये भी प्लुरल है मान लीजिए। आर भी आपका प्लुरल है तो आपका सिंगुलर कौन है? इज, तो आपका ऑप्शन राइट क्या हो जाएगा? इज वाला, ठीक है। नियम ये सब लिखते जाइए। जब मैथमेटिक्स का यहाँ पर सब्जेक्ट के अर्थ में यूज होगा तो वो क्या होता है? सिंगुलर, अपने आप को सिंगुलर वो अर्थ के रूप में आता है, तो अपने साथ वो वर्ब कैसा लेता है? सिंगुलर वर्ब लेता है, ठीक है। अब हमारा नौ number question, fill up the blanks with correct option, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं every one of them dash innocent. देखिए कोई भी सेंटेंस में मैंने पहले भी बताया इस तरह का क्वेश्चन कि एवरी वन से अगर कोई भी सेंटेंस में एवरी वन आ जाए तो वो खुद क्या होता है? सिंगुलर होता है। तो यहाँ पर एवरी वन आया तो एवरी वन अगर आ जाता है तो वो अपने साथ वर्ब जो लेता है वो कैसा लेता है? वो अपना सिंगुलर वर्ब लेता है। कैसा लेता है? सिंगुलर वर्ब। तो एवरी वन के अनुसार यहाँ जो वर्ब बढ़ाएगा वो कैसा बढ़ाएगा? सिंगुलर वर्ब बढ़ाएगा। तो वेयर तो आपका प्लुरल होता है तो ये नहीं होगा। आर भी आपका प्लुरल होता है तो ये नहीं होगा।
हैव भी प्लुरल होता है तो ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन आपका राइट कौन हो जाएगा, बी। ठीक है, समझ रहे होंगे आप लोग। मेरी बातों को ध्यान से सुनते जाइएगा तो आपका रिवीजन अच्छा हो जाएगा। हर बात तो मैं अधिकतर जितना कोशिश हो रहा है लिख ही रहा हूँ, लेकिन आपको इसलिए बोला कि पेन पेंसिल लेके बैठिए और पेन कॉपी और उससे आप नियम लिखते जाइए, नोट करते जाइए, जिससे कि आपका इंग्लिश इम्प्रूव हो जाएगा। ठीक है, अब हमारा अगला क्वेश्चन है ten, fill up the blanks है, करेक्ट ऑप्शन के साथ भरना है। जैसे एक man can not live dash a woman, ये तो सिंपल आपको सेंटेंस पढ़ने के तौर पे दिया हुआ है। तो a man can not live, क्या सेंस क्या आ रहा है, विदाउट का सेंस आ रहा है, तो विदाउट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, मतलब एक आदमी जो है बिना औरत के नहीं रह सकता, ऐसा सेंस है। ठीक है, ग्यारह नंबर देखते हैं, choose the correct phrase from the given option. Given दिए हुए ऑप्शन से आपको सही फ्रेज चुनना है and make a conditional sentence. आपको क्या बनाना है, कंडीशनल सेंटेंस बनाना है। If Radha dash her work on time, यदि राधा अपने काम पे समय से आ जाती है, she will go home soon, तो वो अपना घर क्या है जल्दी जा सकती है, यही सेंस आ रहा है, जा पाएगी। ठीक है, वो घर अपने जल्दी जा पाएगी। तो इफ़ से आप कंडीशनल सेंटेंस बनाना है, तो देखिए she will go to home, will है, ये जो यहाँ जो एक मेन क्लाउज है मान लेते हैं, ये यहाँ से सी से लेके विल गो, ये मेन क्लाउज ये किस में है आपका फ्यूचर टेंस में है, सिंपल फ्यूचर टेंस में है। ठीक है, तो अगर मेन क्लाउज फ्यूचर टेंस मतलब इफ वाला जो क्लाउज है वो किस में जाएगा, वो जाएगा सिंपल प्रेजेंट टेंस में। किस में जाएगा, यहाँ पर सिंपल प्रेजेंट टेंस में जाता है। याद रखिए अगर कंडीशनल सेंटेंस बनाना है और एक अगर फ्यूचर टेंस में है तो दूसरा का किस में जाएगा, सिंपल प्रेजेंट टेंस में जाएगा। तो यहाँ पर वुड तो आपका क्या बता रहा है, पास्ट बता रहा है क्या, क्योंकि विल का पास्ट क्या होता है वुड, तो विल का पास्ट होता है वुड, तो ये नहीं होगा ऑप्शन, ऑप्शन ए खत्म। विल तो होगा नहीं, ये फ्यूचर खुद हो गया। यहाँ पर राधा है, राधा क्या है, सिंगुलर है, सिंगुलर पर्सन है, तो डू तो प्लुरल होता है, तो डू खत्म, बचा कौन, डज, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, डज आ जाएगा। ठीक है, आप लोग को समझ में आ रहा होगा आशा करते हैं। चलते हैं आगे, बारह नंबर क्वेश्चन, ये भी आपका choose the correct option to complete following sentence. Following sentence को आपको सही सही भरना है। ठीक है, तो आपको सही ऑप्शन इसमें चूज करना है। You can come with us, you can come with us, तुम हमारे साथ आ सकते हो, ऐसा कुछ भाव है। इफ़ यू आर रेडी, अगर यदि तुम तैयार हो।
Dash you will have to ride the bus. देखो तुम मेरे साथ आ सकते हो यदि तुम तैयार हो, नहीं तो यहाँ पर क्या होगा, fill in the blank, similarly नहीं, अदरवाइज, मोर ओवर, नेवरवाइज। तो हमको लगता है अदरवाइज का सेंस आ रहा है। अदरवाइज का HINDI मतलब क्या होता है, अन्यथा। क्या बोल रहा है कि तुम मेरे साथ आ सकते हो अगर तुम तैयार हो, अन्यथा यहाँ पर क्या बढ़ाएगा, अन्यथा you will have to ride the bus, तुम्हें नहीं तो तुम्हें क्या होगा, बस चलाना पड़ेगा। ठीक है, तो आपका ऑप्शन बी अच्छा लग रहा है, सेंटेंस में ए, मतलब सेंटेंस के अनुसार सही अर्थ दे रहा है तो अदरवाइज हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं आगे। Select the most appropriate option to change the sentence from direct speech to indirect speech. आपको डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है। ठीक है, तो जैसे देखिए यहाँ पर दिया हुआ आपका, ये आपका दिया हुआ है डायरेक्ट स्पीच में, इस यहाँ पर दिया हुआ है इनडायरेक्ट स्पीच। ठीक है, तो यहाँ पर ही आस्क्ड, तो डायरेक्ट स्पीच किसमें है, पास्ट टेंस में है, है ना। तो इन तो इन पास्ट टेंस में है। आ, ये यहाँ पर देखिए डायरेक्ट स्पीच का जो ये आपका रिपोर्टिंग वर्ब है वो है किसमें, पास्ट टेंस में है। तो जो इनडायरेक्ट स्पीच का टेंस इसमें क्या है, डू यू लाइक, ये किसमें है, प्रेजेंट में है, प्रेजेंट टेंस में है। तो जब इसका जब इसका हम क्या बनाएंगे, इनडायरेक्ट स्पीच बनाएंगे, तो प्रेजेंट टेंस किस में बदल जाएगा, सिंपल पास्ट में बदल जाएगा। किस में बदलता है, सिंपल पास्ट में बदलता है। याद रखिए जब आप नरेशन बनाते हो तो नरेशन में क्या होता है, नरेशन में क्या होता है, टेंस का टेंस का क्या होता है, चेंज होता है, टेंस चेंज होता है। ठीक है, और सन याद कर लो एक, बस एक दो तीन, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, थर्ड पर्सन नो चेंज, इतना याद रखोगे काम चल जाएगा आप लोग का। तो देखिए ही, तो ही आस्क बेटर, तो कॉमा के इधर वाला तो ही नो, इफ इफ लगा क्योंकि ये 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 क्या है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस, इसलिए इफ आया है। और बेट बेटली बेटली यहाँ पर आया है। ठीक है, ऑब्जेक्ट इधर सब्जेक्ट हो गया है। ठीक है, डैश स्वीट्स। तो देखिए मैंने क्या बोला कि जो डायरेक्ट स्पीच का ये इन्वर्टेड कॉमा वो किस में है, पास्ट टेंस में, किस में है, सिंपल नहीं सॉरी वो किस में, प्रेजेंट टेंस में है। तो वो किस में, इनडायरेक्ट स्पीच में किस में बदल जाएगा, पास्ट टेंस में बदलेगा बदलेगा। तो देखिए तो यू के जगह यू, यू है सेकंड पर्सन, यू है second person, second person object के अनुसार, तो यहाँ बेटली है, बेटली का मतलब तो बेटली ही आ गया, ठीक है, वो तो भर दिया, सही है, बेटली आ गया। और डैश स्वीट्स, यहाँ पर लाइक है, लाइक क्या है आपका वर्ब है, तो सिंपल पास्ट बदलेगा, सिंपल प्रेजेंट बदलेगा सिंपल पास्ट में, तो लाइक का क्या हो जाएगा, लाइक का लाइक्ड हो जाएगा, होगा ना लाइक्ड। तो लाइक्ड किस में दिख रहा है, एक इसमें दिख रहा है, एक इसमें दिख रहा है, तो लाइक्स खत्म, लाइक खत्म, तो बचा दो गो, तो दो ये ऑप्शन, ये ऑप्शन और ये ऑप्शन खत्म। तो आपका आप देखिए वांटेड, वुड नॉट, नॉट का कहीं सेंस ही नहीं आ रहा है, तो वुड नॉट तो होगा नहीं, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या भराएगा, वांटेड, आस्क्ड किस में बदल गया, वांटेड में, और लाइक होगा लाइक्ड में, ठीक है। समझ में आ रहा होगा। देखिए हम लोग जैसे बचपन में टेंथ में ट्वेल्थ में नरेशन पढ़ते उस तरह से यहाँ कॉम्पिटिटिव एग्जाम में नहीं चलेगा, यहाँ आपको ऑप्शन से खेलना पड़ेगा, ऑप्शन इरेज रिमूव करना सीखना होगा, तभी आपका इंग्लिश इंप्रूव हो सकता है, ठीक है। इसलिए मैं उस तरह से ही आपको बताना चाह रहा हूँ। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Select the alternative which best express the meaning of idiom phrase. आपको इडियम फ्रेज का क्वेश्चन है। कैपिटल पनिशमेंट का मतलब क्या होता है? कैपिटल पनिशमेंट का मतलब होता है मृत्यु, क्या मतलब होता है, मृत्यु दंड। तो देखते हैं मृत्यु दंड इस चारों ऑप्शन में किसका अर्थ आ रहा है। तो डेडली पेनल्टी, डेडली मतलब होता है ना मृत्यु, तो ये हो गया। पनिशमेंट ऑफ रिवोल्ट नहीं, विद्रोह के रूप में पनिशमेंट नहीं, लाइफ इम्प्रूवमेंट नहीं, जस्टिस डिलेड नहीं, आपका ऑप्शन ए राइट हो गया, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। Complete the sentence using appropriate option. सही ऑप्शन के साथ आप अपने सेंटेंस को क्या करिए, कंप्लीट करिए। तो two thirds of the food supply dash for the month. तो देखिए यहाँ पर जो है नियम क्या है, टू थर्ड्स, ये क्या होता है टू थर्ड्स, ये हमेशा क्या होता है, दिखने में लगेगा आपको प्लूरल, लेकिन ये होता है क्या, सिंगुलर होता है, ठीक है। ये क्या होता है, सिंगुलर। देखिए ये टू थर्ड जो होता है ये दिखने में आपको लगता है कि ये क्या, क्या होता है, प्लूरल होता है, तो इसके बाद जो है यहाँ थोड़ा सा नियम सही कर लीजिए, टू थर्ड के बाद टू थर्ड ऑफ, ठीक है, ये पूरे के बाद यहाँ पर जो आता है वो, वो कौन आता है, वो आता है आपका सिंगुलर नाउन आता है। क्या आता है? जहाँ भी टू थर्ड्स ऑफ या फ्रैक्शन, ये क्या, ये क्या है, फ्रैक्शन वर्ड आ जाए, फ्रैक्शन वर्ड इन अर्थ वाला आ जाए, तो उसके बाद हमेशा क्या लेता है, सिंगुलर नाउन लेता है। तो अगर सिंगुलर नाउन लेगा, यहाँ पर देखिए सिंगुलर नाउन है, तो उसके अनुसार यहाँ पर वर्ब कैसा आएगा, तो वर्ब भी वो कैसा लेगा, सिंगुलर वर्ब लेगा। कैसा लेगा, सिंगुलर वर्ब लेगा। कैसा लेगा, सिंगुलर वर्ब लेगा। तो देख लेते हैं, वेयर तो प्लूरल है और has been using, have been ये भी प्लूरल है, ये भी ख़त्म, ठीक है। अच्छा, हैज़ बीन यूजिंग और इसमें, और यहाँ पर क्या फोर है, फोर द मंथ, तो फोर द मंथ क्या हो रहा है, एक ड्यूरेशन का भाव हो रहा है, ड्यूरेशन का भी अर्थ आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा क्या लगेगा, यहाँ पर लगेगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस लगेगा। क्या लगेगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, ठीक है। तो फोर क्योंकि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के लिए यूज, यूज होता है और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के लिए भी यूज होता है। किसके लिए होता है, दो चीज़ के लिए होता है। फोर किसके लिए यूज होता है, ड्यूरेशन अगर बताता है तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के लिए भी यूज होता है और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के लिए भी यूज होता है, ठीक है, दोनों के लिए होता है। तो देखिए यहाँ पर हैज़ बीन यूजिंग है और हैज़ बीन, हैज़ बीन यूज्ड है, तो has plus been plus V three, ठीक है। और यहाँ पर आया है यूज का यूजिंग हो गया ना, तो पंद्रह नंबर का हैज़ के बाद बीन के बाद हम वी थ्री लगा सकते हैं। तो आपका यहाँ से ऑप्शन कौन होगा, सी होगा, डी नहीं होगा, ठीक है। The teacher said to the boy, पंद्रह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, ये पंद्रह था ना, पंद्रह था, ये सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन आपका, ये कितना नंबर है, सिक्सटीन नंबर है, ठीक है। तो इसमें ये आपका न-, ऊपर वाला छूट गया, ये आपका डायरेक्ट, ये नरेशन पे है, ठीक है। इसमें आपको डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है, ठीक है। क्वेश्चन, क्वेश्चन का भाव ऊपर का है, ठीक है, ये है। तो क्या बोल रहा है यहाँ पर, the teacher said to the boy, ठीक है, where do, do you live, मतलब यहाँ से एक तरह देखोगे ना तो शिक्षक क्या है, पूछ रहा है स्टूडेंट से, क्या कुछ पूछ रहा है, यही ना भाव आ रहा है। तो the teacher said to the boy, ये जो डायरेक्ट स्पीच है उसका जो इधर वाला सेंटेंस है ये किस में है, सिंपल पास्ट में है, है ना, सिंपल पास्ट में।
तो यहाँ पर पूछने का भाव आ रहा है तो the teacher asked the boy हो सकता है, ऑर्डर तो नहीं है दे रहा है, सेड तो होगा नहीं, टोल्ड भी नहीं होगा, थोड़ा कह थोड़ा रहा है, आस्क हो रहा है। तो सिंपल यहाँ से देखिए निकल गया, the teacher asked him to live. ज़्यादा हमको दिमाग लगाना भी नहीं पड़ा, बस भाव से पकड़ लिए कि टीचर लड़के से क्या कर रहा है, पूछ रहा है कि तुम कहाँ रहते हो, तो सीधा पूछने का भाव आ रहा है आस्क से। तो कभी कभी बहुत सिंपल भी पूछता है, अगर आप अर्थ समझ तो ऑप्शन आपका बी राइट हो गया। आप चलते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन पे, fill in the blanks with suitable answer. ठीक है, सुटेबल आंसर के साथ आपको फिल इन द ब्लैंक्स भरना है। We expected him to admit that he stole the money at the library dash he did not. We expected him, क्या हो रहा है, वी एक्सपेक्टेड हिम, हमें उससे क्या था, एक्सपेक्टेड कर रहे थे कि to admit that he stole the money at the library, stole the money at the library मतलब कुछ अर्थ आ रहा है, बट ही डिड नॉट, मतलब देखिए यहाँ पर कुछ है ना कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो क्या कर रहा है, मनी को चोरी कर रहा है लाइब्रेरी से। ठीक है, स्टोल मतलब क्या होता है, चोरी करना। ठीक है, मनी पैसे का कुछ चोरी कर रहा है लाइब्रेरी से। ठीक है, तो लेकिन सेंस आ रहा है कि वो ऐसा नहीं किया है, यहाँ पर ही डिड नॉट से सेंस आ रहा है कि वो काम पहले कुछ भी किया हो, चाहे चोरी किया हो मनी का या कुछ भी, लेकिन आगे बता रहा है कि ही डिड नॉट, वो ऐसा नहीं किया था। हमको एक्सपेक्ट लग रहा था कि वो चोरी किया, लेकिन वो ऐसा नहीं किया था, ऐसा भाव आ रहा है ना, यहाँ पर आके आ रहा है कि नहीं ऐसा नहीं किया था। तो कौन है, हाउएवर मतलब हालांकि नहीं, बट लेकिन, यहाँ पर सेंस किसका आ रहा है, बट का, मतलब HINDI में देखेंगे तो लेकिन, लेकिन वो ऐसा नहीं, कोई काम किया था लेकिन वो काम नहीं किया था, उस पर हम इल्ज़ाम लगा रहे थे, लेकिन बाद में पता चला कि वो तो चोरी, चोर है ही नहीं था, तो चोरी नहीं किया, तो सबसे अच्छा ऑप्शन कौन लग रहा है, बट। ठीक है, आगे चलते हैं, नॉन इन्फिनेटिव वर्ब को यहाँ पर खोजते हैं। ठीक है, you need to stop making so much noise, तो नॉन इन्फिनेटिव वर्ब मैंने अभी तुरंत पहले वीडियो में बता चुका है आपको, वीडियो देखते आओगे तो यहाँ तक तो आओगे, तो ज़्यादा नहीं करते हैं। यू क्या हो गया आपका, यू आपका प्रोनाउन हो गया। ठीक है, नहीं यू आपका सॉरी प्रोनाउन हो गया, लेकिन यू यहाँ पर सब्जेक्ट है। नीड टू हेल्प, नीड आपका वर्ब है। To stop making so much noise, to stop मैंने बोला था कि आपका इन्फिनिटिव क्या होता है, टू प्लस वी वन होता है, जो किसका एग्जाम्पल होता है, मतलब इन्फिनि नॉन इन्फिनेटिव होता है, इन्फिनि नॉन इन्फिनाइट वर्ब का ही टाइप होता है infinitive to plus V one, जो वर्क करता है कैसे, एज अ नाउन। तो यहाँ पर देखिए टू भी है और स्टॉप मतलब क्या हुआ, वर्ब का पहला रूप है, है ना। तो आपका यहीं पर हमको मिल गया क्या, नॉन इन्फिनेटिव वर्ब, तो आपका ऑप्शन ए राइट हो गया। ठीक है, आगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, सिलेक्ट द इडियम फ्रेज है, ठीक है। Under the weather, under under the weather का मतलब क्या होता है HINDI में? इसका मतलब होता है हल्का अस्वस्थ महसूस करना, मतलब थोड़ा सा बीमार, हल्का अस्वस्थ महसूस करना, हल्का अस्वस्थ अस्वस्थ महसूस करना, क्या करना, हल्का अस्वस्थ महसूस करना। तो यहाँ पर देख लेते हैं किसका अर्थ आ रहा है कि अनहेल्दी का किसका मतलब हो रहा है। तो इन द रेन नहीं, अंडर प्रेशर नहीं, फीलिंग स्लाइटली इड, फीलिंग इन्फीरियर ये भी नहीं, ऑप्शन सी राइट है। बीमारी का भाव आ रहा है ना। बीस नंबर चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आपका इस सेशन का। आ, तो सेट नंबर सेवन का ये लास्ट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो, आपके पढ़ाई में हेल्पफुल है, तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो कि कैसा अच्छा लग रहा है कि नहीं वीडियो, क्या इम्प्रूवमेंट और करना चाहिए, कहाँ पर मुझसे छूट छूट रहा है वो इम्प्रूव करिए, तो आप मुझे गाइड कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपके तरह से थोड़ा थोड़ा इम्प्रूवमेंट करूँगा, ठीक है। तो आप लोग भी मुझे बता सकते हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। और पहले और दूसरी बात है कि अगर आप चैनल पर नए हो, पहली बार आए और आप डीएलएड की तैयारी कर रहे हो और नए चैनल पर पहली बार आप, आप आपके पास ये वीडियो पहुंचा है, तो फ्रेंड्स ज़रूर वीडियो को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है दोस्त, क्योंकि आपके लिए ही वीडियो में और सेट अभी पैंतीस सेट है, मैं पैंतीस सेट तक कंप्लीट करवाऊंगा, ठीक है। यहाँ पर सारे सब्जेक्ट का करवाऊंगा। अभी मैथ रीजनिंग चल रहा है साथ साथ, फिर मैं दो सब्जेक्ट और लेके आऊँगा धीरे धीरे कंप्लीट। अभी भी आपके पास अढ़ाई महीना है, ठीक है ना, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, क्योंकि वीडियो मैं डालूँ तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहले पहुंच सके। तो चलते हैं बीस नंबर क्वेश्चन करते हैं। Fill up the blanks with the correct option, आपको फिल इन द ब्लैंक्स भरना है सही ऑप्शन के साथ। Fifty passenger were sitting dash the aeroplane, सीधी बात है, बिटवीन तो होगा नहीं, इनटू एन इनसाइड, इनसाइड का मतलब होता है अंदर में, ठीक है ना। तो यहाँ अर्थ तो यही आ रहा है कि पचास पैसेंजर बैठे हुए बैठे हुए थे कहाँ, एरोप्लेन के अंदर में, तो इनसाइड हो गया, ठीक है। तो आपका बीस नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट प्रैक्टिस सेशन में।